बुधवार रात से गुरुवार के सुबह तक हुई भारी बारिश कारण nagpur की अंबाझरी झील ओवरफ्लो हो गई। nagpur शहर सहित जिले के विभिन्न स्थानों पर बाढ़ आ गई। nagpur के पास बेसा इलाके में नाले की बाढ़ में एक युवक बह गया। राज्य के पूर्व ऊर्जा मंत्री और nagpur जिले के पूर्व संरक्षक मंत्री ने मांग की कि बारिश के मौसम में किसी आपदा की स्थिति से निपटने के लिए सिस्टम को तुरंत तैयार रहना चाहिए। बुधवार को रात से शुरू हुई भारी बारिश के कारण nagpur जिले में बाढ़ जैसी स्थिति पैदा हो गई। शहर और ग्रामीण इलाकों में नदियां और नाले बह रहे हैं। शहर की सड़कें नदी का रूप लेती हुई तस्वीर में थी। पूरे इलाके में पानी भर गया। कई अपार्टमेंट बारिश के पानी में डूबे नजर आए। नरेंद्र नगर ब्रिज, पडोले चौक, शंकर नगर, मंगलमूर्ति चौक में घुटनों तक पानी भर गया। चूंकि शहर में पीली नदी पूरी तरह से बहती है, इसलिए एहतियात के तौर पर उचित योजना की आवश्यकता है। डॉक्टर नितिन राऊत ने बताया कि सड़क सचमुच झील में तब्दील हो जाने से आसपास के घरों में पानी घुस जाने से लोगों को काफी परेशानी का सामना करना पड़ा। इस समय जिला आपदा प्रबंधन तंत्र की तैयारियों में शहर एवं जिले में वर्षा की स्थिति, बांध में पानी की स्थिति, बाढ़ संभावित एवं बाढ़ संभावित क्षेत्रों, खतरनाक स्थानों पर निवास कर रहे नागरिकों को ध्यान में रखते हुए उचित योजना बनाई जाए। nagpur शहर और ग्रामीण क्षेत्रों में मानसून के दौरान सुरक्षित स्थानों पर स्थानांतरित किया जाना चाहिए। नागरिकों को आपदा के दौरान बरती जाने वाली सावधानियों की जानकारी दी जाए। बारिश के दौरान भूस्खलन की आशंका वाले क्षेत्रों में यातायात के लिए सड़कें बंद कर दी जानी चाहिए। आपदा प्रतिक्रिया के लिए आवश्यक उपकरण और जनशक्ति योजना तैयार की जानी चाहिए। जिले के पूर्व संरक्षक मंत्री ने मांग की कि सिस्टम किसी भी आपदा की स्थिति से निपटने के लिए तैयार है।
फडणवीस यांचा मतदारसंघ सुद्धा पाण्याखाली आलेला आहे. नरेंद्रनगर पूल पूर्णपणे त्या ठिकाणी पाण्यात आहे. अंबाझरीला ओव्हरफ्लो झालेला आहे. पिवळी नदी सुद्धा जोरात वाहत आहे आणि खालच्या ज्या जागा आहेत त्या सगळ्या ठिकाणी पाणी तुंबलेलं आहे. आपण nagpur प्रशासनाला तसे आदेश द्यावेत की त्यांनी तातडीची मदत करावी.
अध्यक्ष महोदय, तात्काळ आदेश देण्यात येतील आणि जी काही तिथे मदत पाहिजे ती सगळी मदत तात्काळ देण्यात येईल.
सन्मान्य.
कैमरा पर्सन राजकुमार मोड़ के साथ अभिषेक पानसी, INBCN NEWS nagpur.